नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ धर्मवीर सतीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। जब आलू की फसल के पौधे बड़े हो जाएँ, टहनियाँ बड़ी हो जाएँ, आपस में एक लाइन से दूसरी लाइन की टहनियाँ पत्ते मिल जाएँ, टकराने लगें, पूरा खेत भर जाए और उसके ऊपर से वातावरण में नमी हो, बार बार बारिश हो रही है, रुक रही है, हो रही है, या फिर पानी दिया है, पानी देने के बाद फिर ऊपर से हल्की बारिश हो गई है, धुंध से पत्तों पर नमी ज़्यादा देर तक बरकरार रहे, तो आलू की फसल पर late blight और early blight बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। Early blight के लक्षण थोड़ा पहले दिख जाते हैं, इसलिए उसको अर्ली कहते हैं। late blight के लक्षण थोड़ा लेट दिखते हैं। एक बार इन्फेक्शन हो गई है तो उसके हफ्ते बाद ही हमारे को दिखाई देता है, और एक बार ये फैलने लग जाए, फेवरेबल मौसम हो जाए, तो 10 से 14 दिन में पूरी फसल नष्ट हो सकती है, 80% तक नुकसान हो सकता है। अब दोनों बीमारियों के लक्षण अलग हैं, अटैक करने वाली फंगस अलग है। अगर हमें पता हो तो जल्दी से जल्दी इनका हम उपाय कर सकते हैं। वैसे बचाव में ही फ़ायदा होता है। बचाव के लिए अलग फंजीसाइड स्प्रे करने पड़ते हैं। अगर इन्फेक्शन आ जाए तो कुछ fungicides बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हैं, तो उनके प्रयोग से हम अपनी फसल को बचा सकते हैं, बम्पर पैदावार ले सकते हैं। मैंने अपनी आज की वीडियो का लिटरेचर जो है पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से लिया है। आज की मैं अपनी वीडियो में यही सब कुछ डिस्कस करेंगे कि बीमारी आए ना आए, उससे बचाव के लिए हम क्या कर सकते हैं, और आ जाए तो हम क्या कर सकते हैं। अभी आप देख रहे हो ये late blight के सिम्टम्स हैं। late blight के लिए फंगस जो है ना फाइटोपथोरा इन्फेस्टेंस जो है ना उसके कारण आती है ये। और ये early blight के सिम्टम्स हैं। Early blight जो है ना वो आल्टरनेरिया सोलेनाई एक फंगस होती है, उसके कारण आती है। अब late blight में आप ये शुरुआत देख रहे हो, ये पत्तों के ऊपर से शुरू होता है। जैसे शुरू में तो ऐसे लगता है जैसे गीले हुए हो पत्ते, पानी में भीगे हुए से लगते हैं। ऊपर नोक से शुरू होता है, फिर ये नीचे फैलता जाता है, गहरे डार्क ब्राउन कलर के हो जाते हैं, नीचे की तरफ फैलता है। उसके चारों तरफ इस ये जो धब्बे हैं ना, जो ये जो बड़े धब्बे हो जाते हैं, इसके चारों तरफ हल्के हरे रंग का एक हल्का सा एक बाउंड्री सी दिखाई देती है, लाइट ग्रीन सा दिखता है। सुबह के समय पत्तों के उल्टी तरफ गहरे ब्राउन रंग के धब्बों के चारों तरफ एक ना सफ़ेद कॉटन जैसा, रुई जैसा सा दिखता है। सुबह के समय होता है जब बारिश हो रही हो या धुंध पड़ी हो, पत्ते गीले हो, मौसम में नमी हो, तब ये एक इसके ये पर्टिकुलर सिम्टम्स हैं। ठंड और ज़्यादा नमी, बार बार बारिश हो रही हो, रुक रुक कर हो रही हो, तो फसल जो है ना ये आप देख रहे हो 10 से 12 दिन में ख़त्म हो सकती है। ये late blight के बाद के सिम्टम्स हैं। पत्तों के ऊपर इन्फेक्शन के बाद तने के ऊपर भी ये दिखाई देता है। ये सिम्टम्स है तने के, ये नीचे से ऊपर भी जहाँ से ग्रोथ शुरू हुई है वहाँ से भी शुरू हो सकते हैं, और ऊपर से नीचे भी नोड्स के ऊपर भी शुरू हो सकते हैं।
तो तने भी जो है ना इन्फेक्टेड हो जाते हैं। आलू के ऊपर लाल ब्राउन धब्बे दिखते हैं, अंदर अंदर से काट के देखें तो ये जंग लगे ब्राउन से हो जाते हैं। ये late blight के सिम्टम्स है। late blight बीमारी जो है ना आलू की फसल में आलू के बीज से ज़्यादा फैलती है। बीमारी वाले खेत से एक तो बीज ना रखें और दो साल कम से कम उस खेत में आलू ना लगाएं। अब कोल्ड स्टोर के बाहर जो गंदे आलूओं का ढेर लगा होता है ना, आप सबने देखा होगा, वहाँ से भी ये बीमारी फैलती है। अब बीज को उखाड़ कर जब आपने स्टोर में रखना है तो 10-15 दिन के बाद एक बार फिर से छटाई करो, जो ख़राब बीज है उनको निकाल दो, फिर उसको पैक करके फिर स्टोर में रखो। गंदे बीमारी वाला बीज स्टोर में ना रखा जाए। ये जो आप फसल देख रहे हो ये मेरी पैंसठ दिन की कुफरी मोहन की फसल आप देख रहे हो। अब जब सर्दियों में बारिशें होती हैं, नब्बे परसेंट से नमी ज़्यादा हो जाए, धुंध पड़ती रहे छः सात दिन तक और टेम्परेचर 10 से 20 डिग्री के बीच हो, तो नवंबर दिसंबर जनवरी में इस बीमारी के आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। एक बार आ गई तो फिर हवा से बहुत फैलती है, चार पांच बारी एक बारी इस, इसका लाइफ साइकिल घूम जाता है सीज़न में। अगर मौसम अनुकूल रहे तो 20-21 दिन में पूरे एरिया में गांव में फैल जाएगी। और अगर टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाए, 15 से 18 डिग्री की एवरेज हो जाए, नमी भी थोड़ी कम हो जाए, 60 से 80 परसेंट हो जाए, रात को ओस पड़े और दिन में धूप निकले, तो ये बीमारी बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं करेगी। ये जो आप खेत देख रहे हो ये कुफरी मोहन का है, इसमें से मैंने बीज बनाना है, इसमें रोगिंग भी कर रखी है और equation pro का स्प्रे भी कर रखा है। अब थोड़ा early blight की बात करते हैं, फिर दवाइयों की भी बात करेंगे। बीमारी अगर आ जाए तो उसको फैलने से कैसे रोकें, सारी डिटेल बताऊंगा। बचाव के लिए दवाइयाँ और बाद में अगर बीमारी आ जाती है तो उसकी दवाइयाँ भी। अब थोड़ा early blight of disease की भी बात भी कर लेते हैं। इसमें आप देख रहे हो जो जो धब्बे हैं ये छोटे छोटे धब्बे बनते हैं और काफ़ी सारे बनते हैं। ये मेनली बड़े पत्तों के ऊपर बनेंगे, जो पुराने पत्ते होंगे ना उनके ऊपर ये कंसेंट्रिक से बनेंगे, ये ऐसे रिंग्स से बनते हैं, आड़े टेढ़े रिंग्स से गोल गोल से बनते रहेंगे। ज़्यादा बारिश, धुंध, पत्तों पे ज़्यादा देर तक गीले रहने से फैलती है ये बीमारी। मैच्योर होने से पहले ये पीले भी हो जाते हैं। मैच्योर होने से पहले धब्बे बड़े होकर सारा पत्ता पीला हो जाता है, मर जाता है और पौधों से अलग भी होकर नीचे गिर सकता है। आलू पर सूखे और डार्क दबे हुए दबे हुए धब्बे से दिखेंगे। आलू काटने पर भी ब्राउन से दिखेंगे, ये जैसे दब सा गया हो इस तरह से दिखेंगे। तो ये सब जो है ना नमी से ही फैलती है। तो नमी ज़्यादा हो तो फैलेगी। तो अगर हमें बारिश नहीं आई है, पानी भी देना है तो पानी कोशिश करें सुबह के समय दें, ताकि धूप में कम से कम गीला रहे, खेत जल्दी सूख जाए। अब पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी का दवाइयों के बारे में, कंट्रोल के बारे में, जो fungicides यूज़ करने हैं उसके बारे में ये कहना है। तो हमने बचाव के लिए हमने क्या करना है, एक आता है mancozeb, इंडोफिल का एम पैंतालीस आता है या Dithane M45 आता है, वो ले लो, या फिर chlorothalonil ले लो, kavach के नाम से मशहूर है, या फिर propineb जो antracol के नाम से मशहूर है। इन तीन में से कोई भी आप ले लो, 500 से लेके 700 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना है बचाव के लिए। या फिर ये blitox 50 आता है जो ब्लू कॉपर होता है, तो ये हमने साढ़े सात सौ से एक किलो करना है प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना है। इन चार में से कोई भी हम बदल बदल के एक या दो स्प्रे कर सकते हैं जब तक नमी ज़्यादा नहीं होती, और सात दिन के बाद इनको रिपीट करते रहना है। और अगर मौसम जो है ना ज़्यादा ह्यूमिड ह्यूमिड हो जाता है, बारिशें आ जाती हैं, फॉगी हो जाता है, क्लाउड्स होते हैं, बादल हो जाते हैं, तो late blight जो है ना लगभग डेवलप होने के चांसेस पूरे पूरे होते हैं। तब आप ये ऊपर वाली दवाई है ना फंजीसाइड, ये काम नहीं करेंगे। फिर हमने सिस्टेमिक fungicides करने हैं, जो पैक आता है, जैसे आता है Ridomil gold आता है, उसके अंदर आठ परसेंट मिफोनोक्सैम होता है या चौंसठ परसेंट mancozeb होता है। पहले ये चार परसेंट मेटल एक्सेल के साथ आता था, तो ये Ridomil gold कर सकते हैं हम। या फिर एक दवाई आती curzate एम एट, इसके अंदर आठ परसेंट Cymoxanil, ये सिस्टेमिक है, ये फंजीसाइड बहुत अच्छा है, और चौंसठ परसेंट mancozeb होता है, ये स्प्रे कर सकते हैं। या फिर एक sectin दवाई आती है जिसके अंदर दस परसेंट fenamidon होता है और पचास परसेंट mancozeb होता है। आप देख रहे हो mancozeb तो हर एक के साथ, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट है। ये 700 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से करनी है, इन तीनों में से कोई भी आप दवाई करते हैं। या फिर ये दो दवाइयाँ और बताता हूँ, जैसे revus है, इसके अंदर मेंडीप्रोपेमिड है पच्चीस दो सौ पचास एस सी है, या फिर equation pro है, मैंने equation pro किया है जिसके अंदर सोलह पॉइंट छः परसेंट femoxadone है और बाईस पॉइंट एक परसेंट Cymoxanil है। Cymoxanil इसके अंदर बाईस परसेंट है। तो इसलिए इनकी डोज equation pro या revus की डोज जो है 200 मिलीलीटर प्रति एकड़ करनी चाहिए, और इसको 10 दिन के इंटरवल पर आप बदल बदल कर स्प्रे करते रहो। अगर मौसम जो है ना फेवरेबल हो गया है, जैसे आजकल बारिशें आ रही हैं, फेवरेबल मौसम है, तो आप स्प्रे ज़रूर से ज़रूर करें। तो early blight के लिए, बचाव के लिए तो ऊपर जो बताई गई जो दवाइयाँ हैं late blight के लिए, early blight के लिए सेम है, लेकिन अगर इन्फेक्शन आ जाता है तो आप जो है ना एक अजोक्सीस्ट्रोबिन जो एमिस्टार के नाम से आता है, या फिर पायराक्लोस्ट्रोबिन, इसका भी स्प्रे कर सकते हैं। late blight वाली दवाइयाँ early blight पे भी काम करती हैं। एक दवाई और आती है, बासफ कंपनी है, zampro, इसके अंदर एमिटोक्ट्रेडिन सताईस परसेंट और डाईमेथोमॉर्फ बीस परसेंट होता है। तो इसकी चार सौ एम एल की डोज है। ये दवाई थोड़ी महंगी है लेकिन बहुत कामयाब है। अगर प्रॉब्लम आ जाती है तो आप अच्छी दवाइयाँ ज़रूर यूज़ करें। देखो जी, दोनों बीमारियों से बचने का बेस्ट तरीका है कि साफ़ सुथरा बीज प्रयोग करो, आलूओं को खेत में बदल बदल कर लगाओ, उसी खेत में बार बार ना लगाओ। जो आलू खेत में मिट्टी से बाहर दिखते हो वो जल्दी इन्फेक्ट होते हैं, मिट्टी ढक दो, ऊपर छुपा दो। आलू की फसल निकालने से, उखाड़ने, हार्वेस्टिंग से पंद्रह दिन पहले पत्ते टहनियाँ काट कर दूर फेंक दो, जिस खेत से आपको बीज रखना हो।
अब कुछ वैरायटीज़ हैं जैसे कुफरी पुखराज है, कुफरी बहार है, इन वैरायटी में बीमारी ज़्यादा आती है। कुफरी ज्योति, सतलुज, बादशाह में कुछ कम आती हैं बीमारियाँ। अब कुछ वैरायटीज़ हैं जैसे चिप्सोना वन है, चिप्सोना टू है, थ्री फोर में ये बहुत ही कम आती है ये बीमारी। पत्ते मुलायम, रसदार, खेत भरा हुआ, खर्चा बहुत ज़्यादा हो चुका है। मौसम बारिश, धुंध और ठंड वाला हो तो बीमारियों का खतरा पूरा रहता है। बहुत अच्छे तरीके से 180 से 200 लीटर पानी में बारीक फवारे के साथ पूरे पौधों को ऊपर से नीचे गीला करते हुए अच्छी से अच्छी दवा का प्रयोग करें, बम्पर पैदावार उठाएं, ऐसी मेरी शुभकामना है। इसी के साथ ही थैंक यू.